Welcome to GK FACTS current में जानेंगे वीडियो के अंदर बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के बीच में 2018 का समझौता, जो कि मैत्री pipeline समझौता है, उसके ऊपर बात करने वाले हैं। ठीक है, क्या है मैत्री pipeline समझौता? 2018 का समझौता है, अभी तक इसके ऊपर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई, इसको भी जान लेंगे। साथ में दोनों देशों के बीच में इस pipeline को शुरू होने के बाद किस तरीके से दोनों देशों को सहायता मिलेगी उसके ऊपर बात करेंगे। दोनों देशों के संबंध में किस तरीके से बदलाव आएंगे ये जानेंगे। ये pipeline में किस तरीके का जो है चीजों का आदान प्रदान किया जाएगा, यानी कि कौन सी ऐसी चीज है जो इससे भेजी जाएगी उसको जानेंगे। कुल मिला के टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, एक दो नंबर का क्वेश्चन है बच्चा, जो कि यहाँ से आपसे एग्जाम से पूछा जा सकता है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप टेलीग्राम में ज्वाइन होने के बाद इसके पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? साथ में अगर सुबह की वोकेबलरी नहीं देखी हो देख लीजिएगा, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कल आपको जो है सात बजे, यानी कि कल फ्राइडे था और कल सात बजे मैंने आपको इस्कॉन टेम्पल के ऊपर वीडियो कराई थी, अगर वो नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर आइकॉन में भी आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके इसके पॉइंटों को समझते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है, दो हज़ार अठारह में हस्ताक्षरित यानी कि साइन किया हुआ भारत-बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन परियोजना भारत में पश्चिम बंगाल में सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी और बांग्लादेश के दिनाजपुर, ठीक है, जिले के पर, पर्वतीपुर को जोड़ेगी। यानी कि ये जो pipeline परियोजना है ये दो राज्यों को जोड़ देगी, जैसे पश्चिम बंगाल में सिलीगुड़ी और बांग्लादेश के दिनाजपुर जिले का जो पर्वतपुरी एरिया है उसको जोड़ने का काम करती है। भारत से मैत्री pipeline जो है जून से बांग्लादेश को डीजल की आपूर्ति शुरू कर देगी, यानी कि जून महीना जो आएगा उससे करीबन यहाँ पर अभी चार पांच महीने के बाद जो है बांग्लादेश को डीजल मिलने लग जाएगा भारत से। भारत से डीजल आयात करने के लिए एक सौ इकतीस पॉइंट पांच किलोमीटर लंबी pipeline का निर्माण किया गया है, जिसमें से एक सौ छब्बीस पॉइंट पांच किलोमीटर बांग्लादेश में और पांच किलोमीटर जो है भारत में है। ठीक है, आईबीएफपीएल परियोजना का उद्देश्य जो है, मतलब इस ये जो India Bangladesh friendship pipeline project project है, याद रखिएगा इसका जो उद्देश्य है ना वो यही है कि आयातित ईंधन तेल के परिवहन को सुविधाजनक बनाना है और बांग्लादेश के लिए इसकी परिवहन लागत को कम करना है। समझ रहे हो, यानी कि भारत ये चाहता है कि इस परियोजना के तहत वो जो है आयातित ईंधन, ठीक है, क्या आयातित ईंधन तेल की परिवहन को सुविधाजनक बनाना और बांग्लादेश के लिए इसके परिवहन लागत को कम करना है। तो ये तो आपको इतना इसके बारे में यहाँ पर याद रखना है। क्लियर है बच्चा? आगे बात करते हैं डीजल आयात की प्री कमीशनिंग और पृष्ठभूमि की बात करते हैं। इस pipeline के जरिए डीजल आयात की जो है प्री कमीशनिंग का काम फिलहाल चल रहा है। ठीक है, यह अंतर्राष्ट्रीय pipeline जो है वो नुमाली नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड जो है इसके सिलीगुड़ी स्थित मार्केटिंग टर्मिनल के बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन के पर्वतीपुर डिपो तक डीजल ले जाएगी। मतलब देखिए पर्वतीपुर तक ले जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो है अंतर्राष्ट्रीय pipeline Numaligarh Numaligarh refinery limited जो है और सिलीगुड़ी में जो स्थित मार्केटिंग टर्मिनल है उससे बांग्लादेश पेट्रोल कॉर्पोरेशन के पर्वतीपुर डिपो तक ये इसको पहुँचाने का कार्य करते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए भारत बांग्लादेश जो मैत्री pipeline है, ठीक है, उसके लिए जो है ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह सितंबर 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उनके द्वारा आयोजित किया गया था। ये 2018 का ही समझौता है जो कि साइन हुआ है अभी, मतलब जिस पे कार्य चल रहा है, ये याद रखिएगा, है ना। इस pipeline की क्षमता एक मिलियन मीट्रिक टन प्रति वर्ष और इससे भारत सरकार से अनु, अनुदान सहायता के तहत बनाया जा रहा है। इस pipeline की जो क्षमता है वो एक मिलियन मीट्रिक टन प्रति वर्ष है। क्या है? एक मिलियन टन मैट्रिक टन है प्रति वर्ष, ये एक मिलियन तक है और इससे जो है भारत सरकार से अनुदान सहायता के तहत इसे बनाया जा रहा है। अब ये जो ईंधन है ये तेल उत्पादनों को पश्चिम बंगाल राज्य में भारत के सिलीगुड़ी मार्केटिंग टर्मिनल से बांग्लादेश में निर्यात करने में सक्षम करेगा। याद रखिएगा, यह ईंधन तेल उत्पादों को पश्चिम बंगाल राज्य से भारत के सिलीगुड़ी में सिलीगुड़ी मार्केटिंग टर्मिनल बांग्लादेश के निर्यात करने में सक्षम करेगा। ये आपको इसके बारे में याद रखना है, ठीक है बच्चा। आगे क्या इसमें क्या कहा जा रहा है देखिए, दिल ढाका और दिल्ली समझौते के अनुसार पहला चरण में pipeline के माध्यम से 15 साल के लिए ईंधन तेल बांग्लादेश पहुंचाया जाएगा और देश की सहमति पर ही, देश की सहमति पर ही यह अवधि बढ़ाई जाएगी, ठीक है ना। मतलब ये जो समझौता हो रहा है वो टोटल 15 साल का है। 15 साल तक तो ईंधन तेल जो है वो बांग्लादेश तक पहुंचाया जाएगा, लेकिन इससे आगे क्या होगा, 15 साल तो ऐसे निकल जाएँगे, इससे आगे दोनों देशों की सहमति होगी तो पहुंचाया जाएगा, वरना बंद कर दिया जाएगा। भारत बांग्लादेश के बीच द्विपक्षीय व्यापार में लगातार वृद्धि हुई है, ठीक है, यह याद रखिएगा। और 2020 में साल दर साल 14% की वृद्धि हुई है, जो प्राप्त करने के लिए एक बहुत ही उत्साहजनक जो है आंकड़ा है। भारत को बांग्लादेश के निर्यात अरबों डॉलर के आंकड़ों को पार कर गया है और बहुत ही स्तर आधार पर जो है बढ़ रहा है इस समय। 21-22 में बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत के लिए सबसे बड़ा व्यापार भागीदार बनकर उभरा है, यानी कि बांग्लादेश सबसे ज्यादा जो व्यापार करता है अगर दक्षिण एशिया के अंदर तो वो भारत से करता है, सबसे ज्यादा व्यापार भारत से होता है बांग्लादेश का, ठीक है। करने को तो चाइना से भी करता है, लेकिन चाइना पे भरोसा करना थोड़ा मुश्किल है इनका, है ना, इसीलिए ये भारत के साथ जो है बड़े जो व्यापार होते हैं वो भारत के साथ ही ज्यादातर करते हैं, ये आपको हमेशा याद रखना है, क्लियर है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो इससे जो है दोनों देशों के बीच में संबंध सुधरेंगे, दोनों देशों के बीच में जो है चीजों का आदान प्रदान हो रहा है तो दोनों देशों के संबंध जुड़ते हैं और मजबूती मिलती है, क्लियर है। तो I hope, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये पूरा टॉपिक, एक छोटा टॉपिक लेकिन समझ आया होगा। समझ आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर भी करिएगा गाइस, ताकि ये और भी लोगों पर पहुंच सके और वो आने वाले सभी टॉपिक को जान सके। एक बार फिर अगर कल वाली आपने सात बजे वाली वीडियो नहीं देखी हो तो उसे जरूर देख लीजिएगा, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से।
साथ में आज आपको सैटरडे है और सैटरडे को भी आपको पता है सात बजे आपको वीडियो मिलती है, तो आज भी आपको सात बजे जो है वीडियो मिलने वाली है। उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा और अपना प्यार जरूर दीजिएगा, जैसे कल वाली वीडियो में दिया है। क्लियर? मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, have a nice day. Video को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ में इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर है तो वहां पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। वोकेबलरी नहीं देखी हो सुबह की देख लीजिएगा, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। Thank you for watching guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल एंड टेक अपना ध्यान रखिए। Thank for watching guys.